हेलो फ्रेंड्स, Meri Rasoi में आपका स्वागत है। गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा कुछ खाने या पीने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो आज की रेसिपी ही ऐसी ही ठंडा ठंडा कूल कूल वाली रेसिपी ही है और इसी के साथ आज मैं आपको ऐसा प्रीमिक्स पाउडर की रेसिपी दूंगी जिसे आप एक बार बनाकर स्टोर कर लेंगे तो 3 से 4 महीने तक उस प्रीमिक्स पाउडर से कई सारी चीज़ें बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक बाउल में 1 कटोरी चीनी लेंगे और 3 चम्मच मिल्क का पाउडर लेंगे। अब इसी में हम 2 चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम 1 कटोरी काजू डालेंगे और 1 कटोरी बादाम डालेंगे, दोनों एक एक मुट्ठी के करीब है। इसके बाद एक बड़ी कटोरी से भर के हम इसमें मखाना डालेंगे और 1 चम्मच खसखस और 4 से 5 इलायची और कुछ केसर के धागे। आप इसमें अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स और भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी में डालकर इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे। अब इस पाउडर को एयर टाइट जार में आप फ्रीज में रखकर 3 से 4 महीने तक आराम से आप इसे स्टोर कर सकेंगे और इससे कई सारी चीज़ें बना सकते हैं। अब एक पैन लेंगे, पैन में आधा केजी दूध डालेंगे और दूध में 2 चम्मच पाउडर डालेंगे। पाउडर डालकर हम इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। फिर गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे एक उबाल आने तक हम पका लेंगे। जब इसमें अच्छे से एक उबाल आ जाए फिर हम गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे और गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक दूसरी तरफ हम एक पैन में पानी लेंगे और इसमें 1 कटोरी सोक किया हुआ साबूदाना डालेंगे। सोक किया हुआ साबूदाना नहीं है तो आप साबूदाना को 4 से 5 बार अच्छे से धो लें, फिर आप इसे पानी में उबाल लें। साबूदाना जब अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तब हम इसे छन्नी से निकाल लेंगे। तो ये देखिए साबूदाना कितने अच्छे तरीके से ये पक चुका है और बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और फिर इसे ठंडे पानी से इसे धो लेंगे जिसे ये आपस में चिपकेंगे नहीं, और इसे भी हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इधर हमारा कस्टर्ड पाउडर वाला घोल बिल्कुल ठंडा हो चुका है और पहले से ये गाढ़ा भी हो गया है। तो अब हम इसमें 2 बड़ा चम्मच के करीब साबूदाना डालेंगे और इसे एक बार पहले मिक्स कर लेंगे।
तो ये 2 चम्मच में ये परफेक्ट है, इससे ज़्यादा इसमें नहीं लगेगा। आपको लगेगा तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। इसमें एक पका हुआ केला काट कर इसमें डालेंगे। कस्टर्ड और साबूदाना के साथ केले का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना भूल गई, यहाँ पे मैं कस्टर्ड को मीठा करने के लिए 2 चम्मच चीनी डाली थी। <clears throat> तो आप चीनी की जगह गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें तरबूज का सीज़न है तो तरबूज तो डालना बनता है, और तरबूज से कलर भी बहुत अच्छा आता है और इसमें टेस्ट भी कुछ अलग सा आता है। आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर डालकर ट्राई करें। आप इसमें ताज़ा नारियल भी छोटे टुकड़ों में काट कर डालेंगे, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ऊपर से ड्राई फ्रूट्स डालकर सजा देंगे और इसे फ्रिज में 2 घंटे के लिए हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये 2 घंटे में बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए, फिर ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। और ये देखिए बिल्कुल गाढ़े गाढ़ा बनकर हमारा कस्टर्ड तैयार है। साबूदाना और फल से भरा हुआ कस्टर्ड। जब आप सिंपल कस्टर्ड बनाते हैं और इस तरह पाउडर से आप कस्टर्ड बनाएंगे तो आपको दोनों में फ़र्क ज़रूर बुझाएगा। बहुत सारे बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो आप इसे इस तरह से बनाकर दे सकते हैं। और ये हमारा tasty सा डेजर्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.